जैहिंसातियोस अगत है आपका हमारी यूटूब चैनल में दोस्तो आज का जो वीडियो है वो हिंदी साहित पे संबन देते हिंदी साहित के लगवा 75 प्रस्णों पर यहाँ पर हम चर्चा करेंगे और यह बहुत ही महत्पून जो 75 प्रस्ण है वो बहुत ही महत्पून है दो दोश्तो आपने सब्सक्राइब करें होगारें नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और अज का वीडियो वाट्सप में से चर्चार करें संब्सक्रार हिद करने का देता है साह Вид सिद्ध साहित आपको पता होगा सिद्ध साहित और नाथ साहित है ना यह साहित हमने पड़े हैं आदीकाल में हिंदी साहित के और इनको सरप्रतम संग्रहीत करने का जुस्त्रे देज़े दिया जाता है वो हर पिर सास्क्री जी को दिया जाता है इसका सही उत्तर हो जाएगा बेकर नमर 8 अंगला जो question है निमिन मेंसे किस נे सरप्रतम प्रथविराज राशों की एतिहा सिखता पर प्रस्न चिन खड़ा किया कई बार एक्जाम में पूछा गया है दोस्तों इसकी कई बार पूछा जाता है कि प्रथविराज राशों की जो इसकी जो यतिहा सिक्ता है, बुक इस प्रकार की है, है ना, इस प्रकार से भी question बनते हैं, या आप प्रमानेक है, प्रत्विया जासों का कौन सा भाग या कौन सा पार्ट जो है वो आप प्रमानेक इस प्रकार से भी पूचा जाते है, इसकी यतिहा सिक्ता जो है वो आप प्र ज़िए लिए नहीं दिया था वहां पर गुरक नाट टेक करना है दो Yeah पर confused नहीं होना है क्योंकि मशंदर नात ने इसका प्रवर्तन किया था गोरक नात ने इसको आंगे बढ़ाया है ना लेकिन अधिकांस कई विद्वान गोरक नात को ही प्रवर्तक मानते हैं तो इस प्रकार से आप देख लेना गोरक बानी नामक संकलन के संपादक हैं तो दोस स्मस्ति ने तो वह मिलता है राठह रेख्यात में मिलता है जयव चंदप्रकास जयव मतर और हैं। نमेसे असंगत यग में हमें अहां पर बताना है कि असंगत यो के मैं कौंसा है आपको पताओगा चंदन वाला रास आस्गू कभी की रचना है स्थूरह भद्र रास तो यह कौन सी हो जाएगी धकाथ की हो जाएगी रवन्त्ग्री रास दो रख्याएभजा है ऑर व defense इनकी यहां पर कंफ्यूज नहीं होना साली वद्र सूरी है वो फर्थे सुर्वावुवली रास लेकिन इस तूल वद्र रास यह धर्म सूरी की है नहीं पर असंगर्ध है यहां रेकलेना निम्रम वेश संत्त का चैन करना है हमें वी सल्देव रासो आपको बता होगा तुछ यह जो हैं। हमें सकत कथन बताना आता तो यह सभी सकत जो हैं, बागी विद्वान आप परमाने क मानते हैं। प्रत्मियाज रासो जो महाकाब हैं हिंदी का प्रत्म महाकाब माना जाता है उसे आप वर्लस भासा का मानने वाले जो विद्वान है वो कुण है कौन है उनी जड़ विजय बिकल्ब नमर 20 का सई हो जाएगा यहां से कॉस्चन एक नाई एक बनता ही हरा एक्जाम है रातो साहत की युद्पत्ति को मानने वाले का संगत योग में है तो हर्परसाथ सास्त्री रहस रातो साहत की युद्पत्ति मानते हैं रहस से माना यह राम चंद्र सुखल ने किस से माना है रसायन से माना है याद रख लेना किस विद्वान ने कभी स्वयंगु को हिंदी का प्रथम कभी माना है जी हां दोस्तों कभी कभी पूछा जाता हिंदी का प्रथम कभी कौन है किस के अनुसार राम कुमार परमा के अनुसार हिंदी के कभी प्रितम कभी है स्वयंगू, याल रख लेना, रामकुमार वर्मा साब ने हिंदी के प्रितम कभी स्वयंगू को माना है, पयम चरू का बरन विसाइग क्या है, तो आपको बताना है, पयम चरू राम कथा पर आधारत है, याल रख लेना इसको, कई बार एक्जाम में पू उसके जो रच्चेता कभी आस्गू हैं इस इस्तान से संबंद रखते हैं तो इसका सही उत्त हो जाएगका विकर नुमरी जालोर से रखते हैं इसका सही उत्त क्या हो जाएगा दिल डाध रखो इसको दील द gyn ders हो जाएगगा सिरंक लाकी कणियां निबंद किसका है तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तो महाँदें वी बरबा स्षरंखलां की कणिया इनका बहुत ही पैसे निबंद हैं आपको बता होगा कि महाँदें मु veee बरवाजी का हो जाएगा उसको याद रखना है छहार नीर्जा रस्मी दीपसेका ए रचना है तो एंथा कोन की है तो यह भी दोस्तों हुख रिंखो महादेवी वर्मा जी 15 रखना को पता हो ऊंदेखो यहा 20 लेख क्या महादेवी बर्मा का जन्म कब हुआ जिया दोस्तों महादेवी बर्मा का जन्म बताना है तो आपको बता होगा कि महादेवी महादेवी का जन्म कब होगा साथ में होगा क्योंकि महादेवी क्या है हमारे साथ रहती हमेशा तो महादेवी बर्मा का जन्म 1907 में है न कवी ताक किसकी है आपको पता होगा बहुत सारी श्यारे इन्होंने एक आत्म कथा लिखी और बहुत प्रस्थ आत्म कथा थी उनकी और हर एक्जाम में वह पूछी जाती हरीवन स्राय बच्चन की इसानमंत्रन भी नहीं नहीं Emil ईबाचन से आपको याद रखो इस सुरआ का पान किया करता हूँ इस पद में इस इस उरा थै इस सुराका हुए बताने है तो प्राइम रूपी स्राव से यहां पर इसकार्थ लिया है उत्तर हो जाएगा प्रा Communist की प्रवाद took हरीआंसोर ऑंचल के परवर्चन में पूंचब पुर्चा जाता है रामसर स्वकल अंचल इसकीdır के मासला च्ची, नेक्ट् महादरी बर्मा की कभिताओं में ? महादरी बर्मा मैंने कई बार में कभी ब्रक्ति ही है ? महादेवी बर्मा जी कि प्रसिद्रचना यामा और इनका संबंद कहां से है चायवास्ते इनका जन्म हुआ उनीसो साथ में और इनकी जो मार में क्या विव्यक्ति है वो आंत्रिक बेदना और पीना से संबंद अभी व्यक्ति हुई है यह चीज आपको याद रखनी है नेक्स दबाक में दो तार से क्या उपरा है तो हिर्दय रूपी बीना के तारों से यहाँ पर दो तार का सब्द लिया है इस प्रकार से भी कोस्टिन पूछे जाते हैं बात करें कभी नागर्जुन की दोस्तों आपको बता होगा कि नागर्जुन की एक नाएक रचना हिंदी साहि जो ही एक जाम होता उनमें पूछिए जाती है तो तभी नागर्जुन का जो मूल नाम था वो क्या था लेका नागर्जुन आम था वेकिना का दवी पर सिद्द इनकी रचनाय method ग्यों कि ना गर्जुन यंदह कॉस्टों को दूसरे भारत का कभीर। कभी नागार जो नाने मैंतरी जम्म कको कवीता लिखी। छियां दोस्तों इन्हों ने मैंतरी भाहसा में फिरीवाहा की। जो रचना है मैंतरी भाहसा में इनकी रचित-चना याक है और तालाब की मश्रियां यह जो रचना है वो क्या हो जाएंगी वो हो जाएंगी तालाब की मश्रियां मतलब यह दार अंबर जो बिकल्पता है यह सही हो जाएगा योग धारा भी इनकी रचना है सतरंगे पंखों वाली प्यासी पत्राई याक है तालाब की मश्रिया इसा भी इनी की रचना है, नई पॉध इनी की रचना है, रतिनात की चाची, बटूसर नात इस प्रकार से इनकी बहुत सारी रचना है नेक्स देखें, आमले धबल गिरी के सिख्रों पर कभीता की रेशनाकार हैं, तो इस कभीता की रेशनाकार भी नागरजुन ही है, तो इसको याद रखें, ठीक है, अंगला कॉस्चन है दोस्तों, तुम ने हमाले के कंदों पर छोटी बड़ी कई जीले हैं, पक्तियों में न प्रस्ण AHC, आपको पता होगा, कई एक जानता कूछा जाता है, ये कभी किस उपका है, वो कभी किस उपकेश प्रकार से, तो जो नागरजुन साभ्य प्रगती बात, प्रगती बात से सम्वन्दित है ना प्याल रखें, के दाना,तकरबाल, ना गर। ये सभी प्रगती बा सबसे बड़ा आदमी किस ने कहा है तो विसेंट इसमित ने कहा है तो याद रख लेना यह एक्जाम में पूचा ही जाता है तुल्षिदास को कहा है है ना नेक्स्ट चैकेस ग्रंथ में सुर्दास की शूर्दास की भरमर। बर्वे रामाण में कितने चंद है चंद बताना है तो उनत्तर चंद है दोस्तो बरवे रामा है बरवे रामाण में उनत्तर चंद है और बरवे रामाण जो किरती है वो किसकी है तुल्शीदास जी की है तुल्शीदास की कौन सी रचना पंडित गंगाराम जोत्सी के आगरह पर रचित की गई जोत्सी िोड़िकी वातार यहां पर जोद्सी से अधराश की भक्ति पधति हैं अको को पता ही होगा दशी जो पधधति वह दास्वाह की है बैएनि मादवदास की उनसार तुल-शी की i7th रचना कौनसी है तो इनके अनुसार जो रचना है वह नी माधवाध दास के अनुसार तो गीता वली है अन्गी तुलशिदास जी की बहनी बाद क्या खॉद्वा सवा सब्सक्राइक तुलसी गरंता बली का प्रकासन कितने खंडों में किया गया तो तुलसी गरंता बली का किया गया नागरी प्रचानी सभादवारा 1923 में दो खंडों में किया गया तुल्षिदास का जन्मिस्तान है तो रामचंद सुखली जी ने तुल्षिदास का जन्मिस्तान राजा पुर्माना है याद रख ले ना तुल्षिदास जी का जन्मिस्तान आचा रामचंद सुखले राजा पुर्माना है याद रखो इसको रामचंद मानस के जो साथ कांड ह सबसे पहले आता है कौन सा बाल कंड आयुद्धा कंड अरन्द कंड है ना सबसे पहले बालक रह बन गए और किसी कंड़ा कंड वहां पर किसकंड़ा कंड वह देख देना दोहा वली रामलवा नहचु रामग्या प्रस्णा वली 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 जाती बिलास यह जो रचना है किसकी है अब देव कभी की है किसकी है देव कभी रीतिकाल के यह कभी है प्रमुक कभी है देव कभी तो बिलास बिलास आ रहा मतलब देव को किसका प्रमुक कभी माना जाता है तो देव को माना जाता है स्रंगार प्रकृति का क्योंकि स्रंगार रीति काली की बेशेश्ता है प्याद रख लेना इसको कभी देवने के सक्टी को स्रेष्ट माना है जिहां दोस्तों तो आभिदा जो सक्ती है देवने अमीदा को माना है ऐसाज अमिदा का अमीदा हो जाएगा क्ःपदार से तो एचीज आपको याद रख नहीं है, मैं नहीं पर करकार से पुछ से मैं ने बनाया था orama देव के शुगा, शुगा, मातार से सभी रिति भडों दाहर ने canon. ये तो मरक शुकुसत कि इंग सब्सक्राव से कता हुझत और घूरं लेकिन जो देव कभी हैं इन्होंने 34 बाद संचारी भाव माना है वो माना प्रियोग बाद के जनक माने जाते हैं तो आपको पता होगा अग्गे जी माने जाते हैं है ना देखक अग्ये की पहली कहानी सेवा पत्रिका मैं कब प्रकासे तुई तुई सेवा पत्रिका मैं 1924 में प्रकासे तुई तुई अग्ये जी की है ना याल रपो इनको नेश्ट है अगे का प्रथाम उपन्हें सेखर एक carnival raising सेखर qiad nueva जीवनी ऊची醒 है रचण एक पान्यास्षियल ने सेखर एक जीवनी हिए उपन्हें सेखर एक शिर्जित क्या एन पुराफारी में स्हल्जित किया गया और चीज में ज़いたरों यहाद रखना जीवनी आ झ पूरी रचना है आप देख ले ना विपत्गा जैदोल कोटरी की बाद तो इस सरणार्थी पूछी जाती हमेशा यह अग्गे जी की ही रचना है इनको बहुत अच्छे से हमें याद रख लेना है अग्गे का आत्मने पद क्या है आत्मने पद भी पूछा जाता है आत्मने पद किसकी रचना है तो यह निवंद्र साहित है इनका आत्मने पद किसका अग्गे जी का अग्गे ने अपने लेखन के पीछे किसे प्रेना माना तो अग्गे ने अपने लेखन के पीछे दोस्तों आंत्रिक ववस्ता को इनों ने प्रेना माना तो आंत्रिक ववस्ता अग्गे जी ने हिरोसिमा कभीता लेखक अग्गे के किस काब ग्रंत से उद्रत है तो हिरोसिमा जो कभीता है अग्गे के किस से है अरी यो करुणा प्रभामाई से यह उद्रत है हिरोसिमा कभीता देखें मैं क्यों लिखता हूं किस नदी में उन्होंने बं फैंक कर हजाराँ मश्रियां मारते हुए देखाimme यंद्सरें पूंचा रहता की तेलीर को मरते हुए देखा त्रैलोचन का मुल नाम क्या था पूंचहा जाता है दोस्तो Опर मुल नाम किस नाम सें लेखते थे सारे के सारे पूंचे जाते हैं तो बाफुध्र हो जो है इन language याद रख ल barr इन्द नहाँ पर नाम जितने भी है मैं एक विडियो बनादू औह योग की गंगा का नीद के बादल पूल नहीं रंग बोलते हैं और का आइना समय पर कभी ताहें किसके हैं तो ए है केदारनात अगरवाल केदारनात में आपको अमया सुन्दर वादियां है तो भूल नहीं रंग बोलते हैं यहां के, यहां नींद के बादर रहते हैं, बादरों को भी नींद आयाती है केदा नात आदी में उत्तराखंड में ना, योग की गंगा, यह ना गंगा भी वहीं से निकलती है उत्तराखंड से, यह सारी हैं, समय समय पर और आग काईना, यह ग्रिजा गुमार मातुर की कविता छाया मत छूना के संबन्द निम्न में से असत्त है तो वो हास वा ब्यांग मनुभाव की अभिव्यक्ति ए असत्त है छाया मत छूना इनको याद रख लेना है नेट्स देखें। चंद्र गहनँ से लोटती बेर कविता की लेखा इंडाना तग्रवाज जी हैं टार्च बैचने वाले ब्यंग आत्मक निवंद रचना किस प्रकार की है टार्च बैचने वाले ये ब्यंग आत्मक रचना है और ये किस प्रकार की रचना है ये प्रितिक आत्मक रचना माने जाती है टार्च बैचने वाले इनको बहुत ही ध्यान से हमें परना है महत्पूर नाटक कोणार्क, आपको बता हो था, कई पार पूछा गए कोणार्क, दसरत नंतन, सार्दिया, पहला राजा, तो एक किसके नाटक हैं, नाटक बताना तयजग दीष चेंदर मातन withdraw जी के नाटक हैं, कोणार्क याद रख लेना और सार्दिया भी याद रख जगदिश्चदर मातर जी के द्वारा कैसे ना। रिल्ड कि यह कांकि की प्रणों के अंद्रे्इ पात्र कोई से हैं तो केंडिये जो पात्र है रीडी की अड़ी की वो उमा है विकल नमर सा इसका सही हो जाएगा रीडी की अड़ी की कभी कभी पात्र भी पूछे जाते हैं तो कभीर की भासा को सादुक्डी भासा कहा है जिसका अभी प्रह है तो सादु संगती में बिक्सित भासा है ना पंजमेर खिचली सादुक्डी भासा कभीर की भासा को पहा जाता है इनकी जो रचना है वो बीजक में संगरत हैं साखी स सबाध रमेनी आपको तो पताई होगा करिफिती तो qagir da जी ने तो प्रितिक आत्मक सेली में इन्होंने रचनाई की जैसंकर प्रसाद की बारे में तो आप जानते होंगे इनका कामाईनी महा का बहुत ही भेमा से हमेशा पूछा जाता है 15 सर्ग उसमें है और इसके कभी-कभी सर्ग भी पूछा जाता है कि पहला सर्ग कौन सा है तो पहला चिंता है और अनंद है तो याद रख लेना ना पहले की जैनन wrapper कमार का जो मूल नाम था वह उसके मान आनंद coses निम्लक likes कहानी साहित का काल क्रम निर्धारत करें साहित का साहित का जो एक कहानिया है एक राद दोचरिया पाजेव वर जलसंदी जैसंदी ये जैनेंद्र कुमार साब की हैं एक राप दो चणिया पाजेब और जैसंदी ये हो जाएंगी मतलब ये जो बिगर नमर सा है ये सही हो जाएगा करम में जैनेंद्र कुमार की बात करें किस कोटी किस साहितकार थे जैनेंद्र कुमार जी तो जैनेंद्र कुमार जी दोस्तों मनुविश्रेशनबादी साहितकार थे इला चद्र जोसी है ना जैनेंद्र कुमार और अग्ये इत तीन है जो मनुविश्रेशनबादी कहलाते हैं क्वेस जैनेंद्र कुमार का है जैनेंद्र कुमार के वारे में आपको इनके उपनयास इनकी रचनाओं की वारे में अच्छछ ses याद कर लेगा उपनयास कि इन्हें किस रूप में ख्याती दिलवाई तो त्याग पत्र जो इनका उपन्यास था है ने मनोवे अज्यानेक उपन्यास मनोवे स्रेशनबादी उपन्यास की रूप में ख्याती दिलवाई अगर इनकी उपन्यास कोई है तो वो है त्याकपत्र इसको याद रख लेना है त्याकपत्र बहुती इनका भ्यमत उपन्यास माना जाता है कभी जनेंद्र कुमार का बाजार दर्सन किन मूल तत्तों को केंद्र में रखकर लिखा गया है तो इनका जो बाजार दर्सन है ये लिखा है बाजारवाद का बरता सरूप और भुकता की आवसक्ता इस इन बातों को केंद्र में रखकर अन्होंने बाजार दर्सन जो है लिख अध्यात्मे के दर्सन होते हैं तो प्रतिकात्मक अध्यात्मे के दर्सन नीलम देश की राज करन्या है ना यह कहानी है याद रखो इसको नीलम देश की राज करन्या एक कहानी है और प्रतिकात्मक अध्यात्मे के दर्सन होते हैं इसमें प्रेमचंद का पहला कहानी संग्रह सब्त सरोज का प्रसात प्रकासित हुआ था यह दोस्तों हुआ था 1917 में सब्त सरोज इनका पहला कहानी संग्राय माना जाता है और इसका जो प्रकासन हुआ 1917 में हुआ इसको याद रख लेना प्रेम चंदर का पहला विदवा विवा है पर आधरत हिंदी उपन्यास प्रेमा प्रेम्चंद की पहली मौलेक कहानी जो 1907 में जमाना में प्रकास दूई किस नाम से संसार का अनमोल रतन तो इसको याद रख लेना इनकी मौलेक कहानी थी प्रेम्चंद की नहीं है तो प्रेम्चंद की ग्राम नहीं है परिच्छा सुजान भगत कजा की इनकी है लेकिन ग्राम इनकी नहीं है ठीक है प्रेम्चंद की कहानियों का संकलन मान सरोबर कितने खंड में है जिहां दोस्तों इनकी कहानियों का संकलन मान सरोबर और और खंड कई बार एक्जाम में आचुका है उसको यार रख़ देना है तो इनका उपन्यास और कफन कहानी इनकी अंते मानी जाती है और गोदान को ग्रामीड जीवन का महा काब भी कहा जाता है कर बार एक्जाम में पूछा गया प्रेम चंद की जीवन की अंतिम समय की कहानियों की सवर था तो आधर्स बादी था इनकी कहानियों का अंतिम पूछा गया है गांदी जी कैसा ही हो वाधुरन से जोड़ जाने के प्रेम जो प्रेम चंद जी थे इन्होंने क्या किया इन्होंने सरकारी नौकरी त्याग दी दोस्तों सोचो देश देवा के लिए उन्होंने अपनी शरकारे नौकरी त्याग दी और जब कि आपको पता था कि प्रेमचंड गरीब बर्ग से मत्यम बर्ग से सम्मंद रखते थे और कई जगह उन्होंने नौकरी छोड़ी प्रत्म पत्नी से इनका विवाग हुआ था बहुत कुरूप थी फिर इन्होंने दूतिय विवाग किया था और उनकी पिताजी का देहांत हो जाने के कारण सारा जो बोज है इनकी कंदों पर आ गया उसके बाद उनकी दूसरी पत्नी का नाम था सिवरानी है ना या रख लेना और सिवरानी देवी ने प्रेमचंद की जीवनी लिखी थी सिवरानी प्रेमचंद घर में करके सिवरानी देवी ने लिखी थी यह पूछा जाता हमेशा प्रेमचंद घर में किसकी द्वारा रचत प्रेमचंद की जीवनी है तो सिवरानी देवी द्वारा रचत है तो इसक लेखना प्राग्म कर दिया देया नारा निगन साब ने प्रेम चंद नाम दिया था तो इसको याद रख लेना बहुत ही महत्पुन प्रसनों का संगलन ने वीडियो में किया गया दौस्तों कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं और कहीं और अनलोगों तक इस वीडियो को सेयर करना है आज के लिए बास इतना ही जय हैं